साथियों, आपकी सरकार ये सभी काम कर पा रही है तो इसके पीछे एक बड़ा कारण है। आपको मालूम है ये सब कैसे हो रहा है? आप बताएंगे? ये सारा इतना पैसा हम खर्च कर रहे हैं, इतनी योजनाएं चला रहे हैं, पहला की तुलना में ये कैसे हो रहा है भाई? क्या कारण है, बता पाएंगे आप? modi नहीं, ये इसलिए हो रहा है कि पहले मलाई बिचौलिए खाते थे, आज वो सारा बंद हो गया है। चोरी लूट की दुकानों को ताले लग गए हैं, गरीब के हक का गरीब को मिल रहा है और इसलिए पाई पाई का सदुपयोग हो रहा है। ये सबसे बड़ा कारण है कि बिचौलिए गए कमीशन खोरों के खिलाफ एक व्यापक सफाई अभियान चलाया है। जब मैं शहर की सफाई की बात करता हूं, गांव की सफाई की बात करता हूं, तो मैंने सरकार में भी सफाई चलाई है। दिल्ली में सत्ता के गलियारे से लेकर किसानों की मंडी और राशन की दुकानों तक बिचौलियों को हटाने की मुहिम ये चौकीदार ने छेड़ के रखी है। और इसी का परिणाम है कि जो सत्ता को अपना जन्मसिद्ध अधिकार समझते थे, पीढ़ी दर पीढ़ी राज परंपरा की तरह ये कुर्सी उन्हीं के खाते लिखी गई थी, यही वो समझ बैठे थे। ऐसे बड़े बड़े दिग्गज भी आज कानून के कटघरे में खड़े दिखते हैं। भाइयों, टैक्स चोरी से लेकर रक्षा सौदों में रिश्वतखोरी के जवाब आज उनको देने पड़ रहे हैं। पसीना छूट रहा है, आपने देखा है, आंखें फटी फटी रह जाती है। भाई और बहनों, पहले की सरकार ने बिचौलियों के जिस कल्चर को सिस्टम का हिस्सा बना दिया था, उन्होंने गरीबों का हक तो छीना ही था, देश की सुरक्षा के साथ भी बहुत बड़ा खिलवाड़ किया। मैं कल अखबारों में देख रहा था कि हेलीकॉप्टर घोटाले के जिस बिचौलियों को सरकार खोज रही है। उन बिचौलियों में से एक को विदेश से उठा करके लाया गया है, अभी जेल में बंद है। उसने एक चौंकाने वाला खुलासा किया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वो सिर्फ हेलीकॉप्टर वाली डील में ही शामिल नहीं था, बल्कि पहले की सरकार के समय लड़ाकू विमानों का जो सौदा जा होता था उसमें भी उसकी भूमिका थी। मीडिया वाले कह रहे हैं कि ये मिशेल मामा, ये मिशेल मामा किसी दूसरी कंपनी के विमानों के लिए लॉबिंग कर रहा था। अब इस सवाल का जवाब मिलना जरूरी है कि कांग्रेस के नेता जो शोर अभी कर रहे हैं उसका मिशेल मामा से क्या कनेक्शन है। ये कांग्रेस को जवाब देना पड़ेगा कि नहीं देना पड़ेगा? देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए? ये मिशेल मामा से किसका नाता था बताना चाहिए कि नहीं बताना चाहिए? क्या बताइए, देश को लूटने देना चाहिए क्या? पाई पाई का हिसाब मांगना चाहिए कि नहीं मांगना चाहिए? चौकीदार ने अपना काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? चौकीदार ने जागना चाहिए कि सोना चाहिए? जागना चाहिए कि सोना चाहिए? चौकीदार हिम्मत के साथ आगे बढ़े कि ना बढ़े? चौकीदार को आपके आशीर्वाद है कि नहीं है? आपके आशीर्वाद है, इसलिए चौकीदार लड़ रहा है, बड़े बड़े दिग्गजों के साथ लड़ रहा है। कहीं मिशेल मामा की सौदेबाजी से ही तो उस समय का डील रुक नहीं गई थी। साथियों, इन तमाम सवालों का जवाब जांच एजेंसियों तो ढूंढ रही है, देश की जनता भी जवाब मांग रही है। बिचौलिए के जो भी हमदर्द है उनको देश की सुरक्षा से किए गए खिलवाड़ का जवाब देना होगा। कमीशन खोरों के सारे दस दोस्त इकट्ठा होकर चौकीदार को डराने के सपने देख रहे हैं, लेकिन modi है मिट-, दूसरी मिट्टी का बना हुआ है। न उसे खरीद पाओगे, न उसे डरा पाओगे। इस देश के लिए वो पाई पाई का हिसाब लेके रहेगा। लेकिन मुझे पता है उनको बहुत निराशा हाथ लगने वाली है, क्योंकि ये चौकीदार न सोता है और कितना ही अंधेरा क्यों न हो, वो अंधेरे को पार करके चोरों को पकड़ने की ताकत रखता है। भाई और बहनों, चौकीदार को ये शक्ति, ये चौकीदार की शक्ति का कारण क्या है? मैं आपसे पूछता हूं, ये चौकीदार की शक्ति का कारण क्या है? वो कौन सी ताकत है? भाइयों बहनों, आपके आशीर्वाद यही चौकीदार की ताकत है। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, वो लोग लाख मुझे गाली दे, लगातार झूठ बोले, बार बार झूठ बोले, जहां चाहे वहां झूठ बोले, जोर जोर से झूठ बोले, लेकिन चौकीदार ये सफाई अभियान को बंद नहीं करेगा। न्यू india के लिए बिचौलिया, इससे मुक्त व्यवस्था का निर्माण होनी चाहिए।